हाई गाईज माई नेम इस शिंसेगर बरूला और मेरे नमबर है 9899123008 और हम पढ़ रहे थे IS Audit Techniques और Computer Assisted Audit Techniques यहनी Information System Audit Techniques और फिर Computer Assisted Audit Techniques और हमने basic concepts को complete कर लिया था और हम IS Audit Approach में आ गये थे Audit की Approach अब हम Audit करना Computer Assisted Audit Techniques की तरफ बढ़ रहे थे और पहले हमने IS Audit Approach पढ़ना स्टार्ट किया था उसमें हमने यह जाना था दो तरीके से Audit होता है एक Auditing Around the Computer और एक Auditing Through the Computer तो Auditing Around the Computer हमने पिसले सेशन में पढ़ लिया था Black Box Approach को हमने पिसले सेशन में पढ़ लिया था और हम नहीं यह जाना था कि Black Box Approach में क्या होता है प्रोसेसिंग चेक नहीं होती है बलब जो Computer के अंदर प्रोसेसिंग चेक नहीं होती है सब कुछ चेक होता है बलब डीटा फाइल्स कहां रखी जाएंगी Unauthorized Invalid Amendments तो नहीं होते हैं उनको कोई किसी डीटा को करेक्ट करना है तो कैसे होगा Processing Instructions किस तरीके से होते हैं और इसारी चीज़ चेक होती है असल में बेसिकली Input चेक होता है और उससे सारी चीज़े इन्फर की जाती है और बाकि फिर देखा जाता है कि डीटा फाइल्स कहां रखी जा रही है अगर कोई duplication तो नहीं हो रहा है यह सारी चीज़ें देख ली जाती है लेकिन Computer के अंदर Logically नहीं जाया जाता है Computer Assisted Audit Techniques का यूज़ करके Generalized Audit Software का यूज़ करके Computer के अंदर Logically नहीं खुसा जाता है Black Box Approach में यानि कि Computer के अंदर के Controls नहीं देखे जाते हैं Computer के अंदर Logical Controls होते हैं तो बेसिक लिए अगर हम समराइज करें तो हम यह कह सकते हैं Black Box Approach में Compliance Audit पूरी तरीके से नहीं होता है यानि कि Test of Controls पूरी तरीके से नहीं होता है Controls की Testing पूरी तरीके से नहीं होती क्योंकि Processing आप चेक नहीं कर रहे हो तो Controls को चेक नहीं कर रहे हो अब हम एक Environment लेते हैं जहां पर तक्रीबन 100% Computer Automation हो गया है 100% Automation पॉसिबल नहीं है अभी क्योंकि 100% पॉसिबल तभी है जब Artificial Intelligence आ जाएगी Artificial Intelligence को आने में 25 साल से करीब 40 साल का फासला है और Narrow AI आ चुक है Narrow Artificial Intelligence आ चुक है लेकिन AGI जो General Intelligence है उसको 25 साल से 30 साल या 35 साल कुछ लोग कहते हैं 40 साल का फासला है और कुछ लोग 20 साल भी कहते हैं अलग अनुमान हैं तो 25 साल से 40 साल या 20 साल से 40 साल आने का भी फासला है तो जब तक Artificial Intelligence नहीं आ जाती तब तक 100% Automation अवेलेबल पॉसिबल नहीं है लेकिन थोड़े देर के लिए समझ लेते हैं कि Accounts Department, Accounting जो है वो Automated है मतलब 100% तक्रीमिन 90% Automation पॉसिबल है ERP जहां पर लगी है, Highly Complex ERP लगी है वहां पर Massive Automation है, मतलब वहां पर यह समझ लेते हैं 90% Automation हो गया ट्रेडिशनल मेतर्ड से अगर आज compare किया जाए वह 90% Automation हो गया और Automation बढ़ता चला जा रहा है अब एक ऐसे environment में जहां पर थोड़ी देर के लिए हम यह समझ लेते हैं 100% Automation है आपका entry होती है, अगर मालिया सबसे एक bank है तो वहां पर क्या है कि आदमी जो है electronic money आगी सबस्थ यह आजकल electronic money की तरफ कई country जा रहे हैं, Denmark जा रहा है आपका, अफरीका के कई country के हैं, इसराइल ने बोल दिया है कि electronic money होगा यानि कि सारी कि सारी money economy से गायब हो जाएगी, केवल e money होगा यानि कि आपके notes गायब हो जाएगे, physical money गायब हो जाएगे यानि पहले thousand rupees के notes, अगर इंडिया में वह लागू होगा तो कुछ इस तरह से लागू होगा कि thousand rupees के notes गायब हो जाएगे, फिर 500 के गायब होगे, फिर 100 के गायब होगे, फिर 50 के गायब होगे और धीरे-धीरे क्या है, सारे notes गायब हो जाएगे और और भी country, e economy की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं, तो suppose e economy आ गई है, e economy आ गई है, और डेन्मार्क में एक 5 star hotel है, आप डेन्मार्क घूमने जाते हैं, 5 star hotel में जाते हैं, और अपना पैसा स्वाइप करते हैं, automatically पैसा उसके account में ट्रांसफर हो जाता है, फिर आप refresh होने के लिए नीचे जाते हैं, और वहाँ पर कोई restaurant के अंदर जाते हैं, कुछ खाना खाते हैं, और फिर card स्वाइप करते हैं, और पैसा ट्रांसफर हो जाता है, आप डेन्मार्क के उस hotel में गए ह पैसा ट्रांसफर हो आप यह समझे हो highly automated hotel है, और उसमें क्या है कि आज की date में होता भी ऐसी है, जो five star hotels हैं, वहाँ पर अगर किसी उसके restaurant में आप जाओगे, तो उसमें क्या है कि आप card swipe करोगे, तो automatically आपका menu निकल जाता है, उसने वहाँ पर आदमी खड़ा है, जो आपको service दे रहा है, उसने button दबाया, और आपका entry की system है, आपने उसे पैसा पे किया, इंडिया में होते हैं, तो physically pay करते हैं, ATM card से पे करते हैं, या debit card से पे करते हैं, या credit card से पे करते हैं, वहाँ पर आप electronic money पे करते हैं, electronic money पे करते ही, वह पैसा आपके account में चला गया, entry automatically ERP में flow ह गई, hotels में pro logic करके software आता है, वो लगा होता है generally, तो entry automatically system में flow हो गई, अब entry जो भी entry आ रही है, Denmark जैसे country में, जहांबर highly automated systems है, जहांबर आपके थोड़ी देर के लिए मान लीजे कि 100% automation, 100% e-currency आ गई है, तो आप पैसा पे नहीं कर सकते हैं, physical money पैसा नहीं पे नहीं कर सकते हैं, आप e-money पे करेंगे के बाद, तो आपने जैसे e-money पे किया, उस hotel के bank account में उतना पैसा credit हो गया, और accounting entry automatically flow कर गई, और accounting entry ने automatically आपकी balance sheet तक हिट कर गई, वो accounting entry, initially हो सकता है कि एक manual interface हो, accounting entry, restaurant से travel करे हुए electronic signals, और क्या कहते हैं, आपके accountant के पास जाए और draft के रूप में automatically save हो जाए, और accountant उस draft को देके और okay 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 करें, तो automatically entry system में चले जाए, बाद में उस आदमी की विजरुवत नहीं रहीगी, तो automatically entry flow करना start करेगी, तो यह समझ लीजिए, automatically entry flow कर गई, यह systems हैं आज की date में, आज की date में आप किसी अच्छे five star hotel में जाते हैं, तो वहां पर ऐसे systems ह हैं, कि automatically, जो है, जो अगर आपने credit card से है, debit card से pay किया है, तो automatically उनके accounting system में entry flow कर जाती है, और उनकी balance sheet को update कर देती है, तो यानि कि ऐसे particular system में, आप audit करने जाते हैं, अब वहां पर क्या है, दो एक accountant बेटें, केवल दू चार है, तीन accountant बेटें, और आप बोलते हैं, जी आप entry इसे डालते हो, वो कहते हैं, जी एंटर तो automatically डलती है, हम कुछ नहीं करने हैं, इसमें, entry तो automatically डलती है, वोलते है, voucher, voucher, voucher की क्या जो रहता है, आप system को देखो, system को audit कर लो, तो ऐसे environment में, आप कैसे audit करोगे, आप black box approach नहीं अपना सकते, input automatically जा रहा है, output automatically आ रहा है, और ऐसा बहुत सी companies में हो रहा है, जैसे for example, flip card है, flip card में क्या होता है, कि आप pay करते हो, automatically, आप बैठते हो, आप order करते हो, आप उसको पैसा pay कर देते हो, वो उसकी accounting, आपके account, automatically, आपके account से पैसा उसके account में चले जाता है, और फिर उसके बाद, उसकी accounting entry, directly उनके system में चले जाती है, मुझे नहीं बता कि उनके system कैसा है, लेकिन मैं, क्यूंकि, वो एक sophisticated IT environment होना चाहिए, एक company इतनी तीजी से grow कर रही है, IIT के बंदे उसमें, उसके promoters हैं, तो उनके माँ भी ERP होनी चाहिए और होगी, और उस ERP में, automatically, आपका accounting entry अपडेट हो जाती है, यानि कि, automatically, cash purchase की entry, अपने आप system में flow हो जाती है, और automatically, balance sheet update हो जाती, balance sheet level तक update हो जाती, उस second की balance sheet आप निकाल कर देख सकते हो, उस as at that second की balance sheet निकाल कर आप देख सकते हो, तो यहाँ पर अगर आप audit करना चाहोगे, तो आप कैसे audit करोगे, यहाँ पर आप black box approach नहीं लगा सकते हैं, आपको white box approach लगानी पड़ेगी, यानि कि, आपको system के अंदर घुसना पड़ेगा, logically, physically आप system के अंदर नहीं जाते हो, यहाँ पर computer assisted audit techniques का आपको use करना पड़ेगा, computer assisted audit techniques का use करके system के अंदर logically घुसना पड़ेगा, तो objective आपका यहाँ पर क्या होगा, system को understand करना, processes को identify करना, risk देखना, controls देखना, process level पर जाकर, system और process level जाओ गया, यानि कि अगर flip card की website है, flip card में आपने अपने घर में बैठे हो, और एक particular चीज देखी और particular चीज का order दे दिया, और bank account को automatically पैसा चला गया, अब यह system है, और फिर वो automatically आपकी flip card की ERP में, जो वहाँ पर ERP है या उनका जो accounting system है, उसमें automatically entry आगी, तो अब आपको entry देखनी है, यहाँ पर normal audit rail नहीं है, यहाँ पर केवल electronic signals चल रहे हैं, बलकि ऐसा हुआ कि, यहाँ पर मैंने जब purchase की, मैं as a individual मैंने purchase की, तो electronic signals मूव किये, bank को electronic signals मूव किये, मेरे credit card का number, मेरा password bank को move किया, flip card को electronic signals मूव किये, उसके bank में, एकाउंट में उतना पैसा आ गया, यहाँ नहीं कि, electronic signals bank को पहुँचे, electrical signals को पहुँचे, flip card के पास भी वो electrical signals पहुचे, उनना नहीं कि, इतना पैसा मेरे bank account आ गया, flip card ने बुला, bank ने उसे cross verify किया, इतना पैसा आ गया, यह entry accounting system में flow की, उसके बाद वो order vendor को place हो गया, vendor को address वो अगर सब पता चल गया, vendor ने deliver किया, जैसे delivery cycle पूरी हुई, या credit period जो भी vendor का, उसके account में उसका पैसा चला गया, यानि vendor से flip card ने एक particular commission चार्ज कर लिया, बीच में, और उसमें किया है कि, अब जो यहाँ पर accounting entry का flow रहा है, वो electronic signals का flow रहा है, वो सारा काम electronic signals कर रहा है, अब यह transaction multiple transaction नहीं है, ध्यान से देखा जाए, तो एक single transaction है, series of transactions, एक single transaction पहले क्या होते थे, कि, series of transactions होते थे, अब यह series of transactions integrate होकर, एक single transaction हो गया है, और यह, पहले transaction क्या होता था, कि, आपने purchase का order दिया, तो purchase department में गया, उसके sales department में गया, और उसके बाद फिर order गया, फिर माल आया आपके पास, और उसके बीच में कई तरीके के manual intervention होते थे, यहाँ पर कोई manual intervention नहीं है, यहाँ पर organizational boundaries भी तूट गई है, उसके जो vendors, vendor को directly inform, पता चल जा रहा है, कि यह particular item, इस particular address में, इस particular item की requirement आई है, तो ऐसे particular system में, जहाँ पर 100% automation आगया है, कि virtually 100% automation आगया है, particularly accounting systems में, वहाँ पर traditional audit trail disappear हो गई है, और entire processing cycle computer system के अंदर होती है, और एक single transaction की तरह काम करती है, और कई-कई जगे तो वो organizational boundary को भी तोड़ दीती है, और यहाँ पर complex set of networking computing system यूज किया जाता है, तो यहाँ पर auditor के लिए control चेक करना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पर transactions चेक करना उतना ज़्यादे important नहीं है, क्योंकि transactions उसी processing logic की वज़े से execute हो रहे है, logic है वो transaction, पूरे transaction को वो execute कर रहा है, तो यहाँ पर controls को चेक करना बहुत ज़रूरी है, auditor को logic को examine करना बहुत ज़रूरी है, internal controls देखना बहुत ज़रूरी है, और यह internal controls application या related software में यह controls लगे हैं, तो auditor को यह देखना पड़ेगा है, कि यह technical accuracy है की नहीं है, system सही तरीके से काम कर रहा है की नहीं कर रहा है, उसमें checks और control सही तरीके से काम कर रहे हैं की नहीं कर रहे है, error हो रहा है तो उसका detection हो पा रहा है की नहीं हो पा रहा है, data security procedures क्या है, तो इसके लिए auditor को क्या करना पड़ेगा, system के अंदर logically घुशना पड़ेगा, और एक software का इस्तिमाल करना पड़ेगा, और white box approach इस्तिमाल करना पड़ेगी, अब यहाँ पर auditor internal audit के लिए आया है, तो उसको अपने internal audit के objectives को meet out करने के लिए, information technology को use करना पड़ेगा, अगर वो effectively auditing objectives को meet out कर रहा है, वहाँ पर जाकर देखेगा क्या, पूरे system के अंदर electronic signals चल रहे है, भार तो कुछ है ही नहीं, input तो मैंने दिया, मैंने अपने घर में बैठकर input दिया, input वो automatically travel किया, वो system के अंदर travel कर गया, output जो है, वो organization के बाहर vendor के बास चला गया, मैंने कहा कि जी, मेरी को एक mobile phone चीए है, तो जो आपकी flip card है, उसने तो में एक medium apply किया, मेरे से order place हुआ, पैसा मेरी account से, उसके account में गया, बैंक account ने flip card को बताया कि पैसा कट गया, और फिर order automatically आपका उस vendor को चला गया, जो लिस्टिड वेंडर है, flip card में, उसको चला गया, अब यहाँ बर input भी नहीं, output भी नहीं है, audit trail सारी के सारी कायब हो गई, system में logs हैं, logs के through check करना है, और system में logically घुश कर देखना है, processing controls लगे हैं कि नहीं लगे, इंटर्नल कंट्रोल्स हैं कि नहीं हैं, तो basically auditor क्या करेगा, computer assisted audit techniques के यूज करेगा, generalized audit software यूज करेगा, उसी से data extract करेगा उससे, और उस data को analyze करेगा, और फिर querying करेगा, जो transactional data जो है, और फिर उसमें, जो transactional data है, उसको उसकी processing देख सकता, वो live processing भी देख सकता है, क्योंकि live processing हो रही होगी, और उसको query कर सकता है, कैसे कर सकता है, generalized audit software के यूज करके, उसकी querying कर सकता है, और stages को logically देख सकता है, physically वो नहीं देख सकता है, physically तो electronic signals है, electricity vary है, electricity को कैसे वो देखेगा, electricity देखाई थोड़ी देखी, electrical signals फ्लो कर रहे हैं पूरे सिस्टम में, तो controls की effectiveness को चेक करेगा, और parametric settings देखेगा, basically system की parametric settings देखेगा, जो application software वगर है, तो ऐसे situation में, computer implemented controls, human controls नहीं, computer implemented controls को test करना, बहुत जरूरी होता है, क्योंकि यहां controls भी computer द्वारा implement होते हैं, यहां पर manual intervention ही नहीं, यहां पर input एक बहार का आदमी दे रहा है, output कि किसी vendor के पास जा रहा है, एक customer online, online आदेश दे रहा है, कि मुझे यह purchase करना है, online order दे रहा है, और output जो है, वो भी एक vendor के पास जा रहा है, बदले में उस vendor को order दिया जा रहा है, order यह मेरा order एक particular vendor को assign किया जा रहा है, जो मैंने choose किया है, तो यहां पर computerized implemented controls हैं, human implemented controls नहीं है, human implemented controls क्यों नहीं है, क्योंकि speed कम हो जाएगी, errors हो जाएगी, यहां पर errors का कोई chance नहीं है, तो इन computerized implemented controls को, जो ऐसे control जो computer implement कर रहा है, तो computer कैसे implement करेगा, electronic signal से उन controls को implement कर रहा होगा, और ऐसे situation में high volume होता है, transaction complex होते हैं, तो powerful IT tools की जरूवत होती है, इनी powerful IT tools से auditing की जाती है, तो basically इसे summarize करें, white box approach में क्या होता है, white box approach को समझने के लिए, हम 100% automated environment में चले गए थी, लेकिन white box approach ही general approach है, जो हमें follow करना ही चाहिए, और एक traditional जो auditor है, वो black box approach के उपर, generally, practically अगर आप देखोगे, तो black box approach follow करता है, लेकिन, as a accounting और assurance standard 29 की वज़े से, के recommendation के अनुसार को आगर आप काम करोगे, आपको काम करना है, आप एक chartered accountant हो, एक accounting और assurance standard 29 को आपको follow करना है, तो आपको black box approach प्लस white box approach दूनों अपरानी पड़ेगी, आप केवल white box approach नहीं अपना होगे, processing controls ही नहीं देखोगे, आप black box approach भी अपना होगे, दूनों चीज़े अपना होगे, अधिकतर textbook में लिखा होगा कि आप white box approach अपना होगे, मेरा कहना है कि white box प्लस black box दूनों का combination आपको करना पड़ेगा, तो यानि कि आपको data देखना पड़ेगा, डेटा जो electrical signals के रूप में या binary के रूप में एक particular hard drive में रखा हुआ है, आपको data in transit देखना पड़ सकता है, data in rest देखना पड़ सकता है, हमने खाँ दू टाइप के data होते हैं, data in transit, data in test, दूनों को verify करना पड़ सकता है, उसके बाद क्या है कि, और आप ये verify क्या करोगे, इसमें quality के लिए verify करोगे, completeness के लिए verify करोगे, consistency के लिए verify करोगे, correctness के लिए verify करोगे, इनकी processing सही हो रही है कि नहीं हो रही है, इसके लिए verify करोगे, data का comparison करोगे, data का सही तरीक से regrouping summarizing हो रही है कि नहीं हो रही है audit sample लोगे और ये audit sample आपको system से उठाना पड़ेगा और पूरे processing logic को आप check करोगे और फिर आप processing logic को check करके फिर controls देखोगे आप controls जो हैं वो हर level पर देखोगे hardware के level पर देखोगे, operating system के level पर देखोगे database के level पर देखोगे, application software के level पर देखोगे अलग-अलग लोगों का अलग-अलग level of authorization होगा अब हमने ये बुला है, हमने जब हम operating system पढ़ रहे थे तो हमने बुला कि उसमें करनल होता है operating system आपके hardware से communicate कर रहा होता है तो उसकी security को भी आपको देखना होगा क्योंकि वहां से security बाइपास होगी तो फिर problem create हो जाएगा आपके पास एक centralized database है उस database में की security को आपको देखना पड़ेगा उस का data जहां पर रखा जाता है उसकी security को देखना पड़ेगा उसका जो software जहां पर रखा जाता है उस की उस सर्वर की सिक्रिटी को आपको देखना पड़ेगा लॉजिकल सिक्रिटी को आपको देखना पड़ेगा वहाँ जो प्रोसेस कर रहा होता है जिस सर्वर में प्रोसेसिंग चल रही होती है उस डेटा की उस पर्टिकलर प्रोसेसिंग को भी आपको देखना पड़ेग तो बैसिकलि अगर आप ने थीक से धियान दीया तो आपने दिखाऊगा कि वाइट बॉक्स एपरोच में जो भी चीज देख रहे हूं आप लॉजिखल सिस्टम के अंदर देख रहे हु आपका एपरोच जो है सिस्टम के अंदर की एपरोच आ दिए तो यानि कि आपका skill set भी बहुत बड़ा उत्रा होना चीए उत्री understanding होनी चीए कि आप system को अच्छी तरह से समझ सको आप ये जान सको operating system के level पर क्या controls है database के level पर क्या control है database जहां पर रखा जाएगा data जहां रखा जाएगा उसके level पर क्या controls है software level पर क्या control है जहां पर processing हो रही है उस level पर क्या controls है जहां data move कर रहा है data in transit है data in rest है data rest में आएगा तो किसी hard disk में आएगा या कहीं पर रखाओगा data center में रखाओगा या particular किसी server में रखाओगा अगर data बहुत जादे हो जाएगा तो data center में रखाओगा तो वहां पर logical controls सही तरी किसे लगें की सिस्टम के अंदर logically गुश कर आपको देखना पड़ाएगा और उसके लिए tools का यूज करना पड़ाएगा computer assisted audit tools और techniques का यूज करना पड़ाएगा तो basically ये थी white boss approach इसके बाद हमारी steady computer assisted audit techniques के बारे मैं कहती है computer assisted audit techniques हम वैसे भी पढ़ चुके हैं एक बार फिर पढ़ लेते हैं computer assisted audit techniques एक means है ताकि हम IT के अंदर logically गुश सके एक logical access ले सके और इस से कि हमें independent evidence gather कर सकते हैं computer assisted audit techniques की यूज करते हैं एक auditor क्यों यूज करता है generalized audit software क्यों यूज करता है कि auditor को basically opinion देनी है opinion के लिए evidence gather करना है evidence gather करने के लिए यहां पर evidence logical evidence ए logical evidence के लिए system के अंदर खुशने के लिए system के अंदर आप logically खुश सकते हूँ उसको logically computer के software yes अंदर system को आजब आप logically खुशोगे तो किस से करोगे एक सॉफ्ट्वेर के थूरू गुसोगे तो सॉफ्ट्वेर के थूरू सॉफ्ट्वेर का ओडिट करना है आपको तभी आपको एक इंडिपेंडेंट एविडेंस आप गैदर कर पाओगे तो कि समराइज किया जाए तो हम यह कह सकते हैं आपक हें स्ञस्टार आसे एक दोटोपी टकनीक्स यह झांडि टू समश्ट बेसिकरी ईक मीन्स है जिसके थरू हम इस ग्सक्राइब आइग्ज ढूटेस करते हैं और इससे अनलाइज को ता यह जो लॉजिकला जील है डीटा क्या है बाइनरी फ़ॉर्म में है डीटा या तो प्लॉपी है या अगर मालिया अब CD है तो उसमें 0101 है यानि गड़ा उबरी स्पेस गड़ा उबरी स्पेस उबरी स्पेस गड़ा गड़ा तो जो और वो नैनो मीटर का गड़ा होता है यानि कि बहुत छुटा उसका मतलब किया है जीरो और अगर वो उपर है तो उसका मतलब है वन तो यह पर्टिकलर डेटा इ लेखने के लिए, इस डीटा को एकसेस करने के लिए कि यूकि नेटर में यह इतर कुछ एटमवाइड है मैं उस चोटे लेवल पर देखने के लिए आपको जो टेक्णीक सर्टूल करती है वह अनन गुद्धि एसस्टेड और टेखनीक्स यह टूल सुथि यह उससे आप audit objectives meet out कर सकते हैं, आपके pre-determined audit objectives होंगे, आपके आओगे तो, या तो internal audit करने होगे statutory audit करने होगे, tax audit करने होगे, या environment audit करने होगे कुछ audit करने होगे एक particular IT environment में वो आपके audit objectives होंगे उस audit objectives को meet out करने के लिए और basically क्या है, finally आपको एक deliverable देना है, वो क्या है, audit report है और audit report में क्या होगी, opinion होगी वो opinion backed up होनी चाहिए, evidences के तुपरा evidences कौन से होगे, electronic evidences होगे जो evidences हैं वो computer assisted audit techniques वो evidence आपको दिलाने की कोशिश करेगा, particularly जहां पर तकरीबन 100% automation ERP environment है 100% ERP automation है जहां पर, वहां पर आपको logical evidence मिलेगा physical evidence नहीं मिलेगा तो basically, जो CAT है computer assisted audit techniques है वो आपको evidence देती है, logical evidence देती है और quality logical evidence देती है ऐसा वैसा logical evidence नहीं देती है और directly उसको access कराती है आपको और ऐसा, मतलब क्योंकि quality audit evidence दे रही है तो वो आपको बदाती है कि system processing किस तरह से चल रही है उसकी quality क्या है system processing की quality क्या है और फिर आप transactional evidence भी देख सकते हैं उससे cross check कर सकते हैं sample उठा सकते हैं electronic group से sampling कर सकते हैं CAD tool से electronic sampling कर सकते हैं पहले क्या होता था? आप organization में जाते थे आप करते हैं वाउचर देदेना यार जो वाउचर जो है एक लाग से उपर के वाउचर सारे देदेना हर मेने में आप वाउचर नंबर देख लेते थे और वह गलते थे जो भी वाउचर फंद्रा की multiplication में आ रहा है वाउचर आप मुझे देदेनाा इस मेने के Bayern लिए के वाउचर सारे देदेदेना मंध end लिए पांच-5 वाउचर देदे में लास्ट पांच लिए द content तर्फ के वाउचर देदेना इस तरही way से Haistaam sampling करते थे और vouchers उठाते थे transactional audit करते थे यहां पर क्या है कि आपके पास computer assisted audit sampling tools है यह यह भी software है इससे क्या है transaction को आप देख लेते हो तो basically इससे summarize किया जाए तो यह कहा जा सकता है कि आप computer assisted audit tools का use करोगे internal controls check करोगे और substantive checking भी करोगे यहनी controls का test करोगे compliance और substantive testing दोनी कर सकते हो इस टूल से लेकर और उसके बाद data की quality control की quality आपको पता चल जाएगी और उसके बाद क्या है क्योंकि data आपको access हो गया है, और पता चलिगा है क्या quality of data, controls आपने check कर लिए, quality of controls आपको पता चलिगा है, तो एनी compliance perspective से भी देख लिया है, substantive testing के perspective से भी आपने data को देख लिया है, तो आप आपके पास audit evidence आ गया है, वो audit evidence को क्या आप करोगे, उसी की basis पर अपनी opinion दे दोगे, कर दोगे आपको audit complete हो जाएगा तो जो cat है वो auditor को उसके audit को efficiently और qualitatively manage करने में help करता है इसके बाद हमारी study में guidance note दिया हुआ है guidance note के बारे में बता हुआ है कि इस्ट्यूड चार्टेड अकाउंटेंट ने guidance note issue क्या है computer assisted audit techniques में और उसमें क्या क्या चीज़ें आप चेक करोगे इसके बारे में हमारी study बताती है तो generally basically क्या है guidance note में क्या दिया हुआ guidance note में यह दिया हुआ कि आप analytical procedures apply करोगे compliance procedure apply करोगे sampling programs होंगे उससे की data extract करोगे क्योंकि logically आप data extract कर सकते हो physically extract नहीं कर सकते हो sampling program से आप extract करेंगे उसके बाद क्या है basically application controls check करोगे क्योंकि logical application controls important important है application controls क्या है वही उसमें business logic होता है business logic कहा होता है जो भी आपके legacy softwares होंगे ERP होगा उसमें business logic होगा तो business logic कहा होता है application programs में होता है तो वहाँ आपको application controls को check करना जरूगी क्योंकि वह processing कर रहे है basically आपकी data की बागी operating system है operating system तो hardware से communicate कर रहा है application software जो है वह operating system से communicate करेंगे operating system जो है आपके hardware से communicate करेगा तो basically business logic जो है आपका application system में होगा तो वहाँ आप application control चेक करना पड़ेगा उसके बाद अगर आपके accounting entries हैं तो वहाँ पर आप calculation री-perform कर सकते हो यानि कि basically अगर देखा जाए तो जो computer assisted audit techniques के बारे में जो guidance note कहता है वो कहता है सबसे पहले analytical procedures के बारे में कहता है तो analytical procedures में आप क्या करते हो आप transaction की details को check करते हो balances check करते हो तो आप इसमें क्या करोगे software use करोगे for example interest लगा है bank ने तो आप recalculate करोगे या interest की checking कर रहे हो तो उसमें क्या है कि interest का recalculation कर लोगे अगर आप invoices देख रहे हो तो एक particular value के invoices आप extract करोगे इसके बाद analytical procedures होते हैं जैसे for example inconsistencies आप देखते हो या significant fluctuations देखते हो तो basically जो substantive procedures हो सकते हैं वो दो type के हो सकते हैं substantive procedures जो है substantive analytical procedures हो सकते हैं और एक normal substantive procedures हो सकते हैं तो substantive procedures में पहला क्या है आपने details देखी transaction और balances देखे उसके बाद आपने interest को recalculate कर दिया invoices देख लिए एक particular value से या particular period के invoices निकाल दिये और analytical substantive procedures में आप क्या देखोगे inconsistency और significant fluctuations देखोगे क्योंकि analytical procedures में आप data को में analytics अपना होगे यानि उसे या तो graph के form में देखोगे या बार chart के रूपर होगे या आप उसको एक particular format में देखोगे और उसमें से inconsistencies देखने की कुछिस करोगे fluctuations देखने की कुछिस करोगे उसके बाद क्या है कि control compliance procedures आप check कर सकते हो compliance procedure cat कहता है कि general controls देख सकते हो general controls में क्या देखोगे basically क्या है codes देखोगे मतलब सबसे पहले तो क्या है कि आप configuration देख लोगे setup या configuration को test कर लोगे operating system का configuration क्योंकि operating system जो है उसके उपर application आपके application program चल रहा है अब application program जो है वो application program जो है business logic लीव है mostly application program है कई software होते हैं वो उसको classify करना मुश्किल हो जाता है कि application program application program से operating system है क्योंकि वो operating system के level में जाकर hardware से भी communicate कर रहे होते हैं तो basically है लेकिन जो basically हम यह मानते हैं कि application system है और application programs है और operating system है तो basically आप general controls में क्या देखोगे जो operating system है उसका setup और configuration देखोगे अगर कोई program library है तो उसमें कैसे access किया जा सकता है क्योंकि program libraries में access होना unauthorized विक्ती का access होना dangerous है क्योंकि वही program उस operating system या उस software को चला रहा है आप code comparison software यूज कर सकते हो अगर proprietary software है तो बात लगए जैसे windows है वो proprietary software है उसका आपको logic आपको नहीं हो आपके पास नहीं होगा लेकिन अगर मालिय सब्सक्राइब आपने एक software develop कर रहा है तो code comparison software यूज कर सकते हो और फिर version देख सकते हो version management ने approve किया है कि ने किया है क्योंकि यह updation होते रहते हैं updation होते रहेंगे तो version change होता रहेगा उसके अलावा sampling लिए use कर सकते हो data को extract करने के लिए कि मलब लॉजिकली या तो आप उसे परामिटर्स दे दो कि यह यह परामिटर्स है इस date का data निकालो इतने इतने amount से उपर का data निकालो लेकिन कई sampling programs होते हैं उसमें automatically वह लॉजिक फीडेट होता है उसके बाद आप application control चेक करोगे performance calculation करोगे तो basically यह सारी चीज़े computer assisted audit techniques में देखोगे और यह हमारा guidance note कहता है तो यह summarized audit procedures थे computer assisted audit techniques के जो हमारे चाहिए